नमस्कार दर्शक मेत्रों नियूस फोकस कारेकरमा हुँ प्राप्ते पंडे हापनों स्वागत करूछू नियूस फोकस निक शिरुआत करिये आज ना मुख्या समाचार थी विमुद्री करणने ऐतिहासिक घटना गणावता नाना मंत्री जेटली कहेचे प्रामाणी कने पारदर्श कर्थव तरफ भारते गती करीशे त्रासवादी टोल्कियोंनी आर्थिक करोड रज्जू मर्डी नाकवामा सफर तानों पन करियो दावो मोधी सरकारना आर्थिक नेणायोंनी चुट्रणी लक्षी आलोचना करवा अम्दावाद आव्या पूर्व प्रधान मंत्री मनमोहन सिंग वस्तो सेवाकर तथा विमुद्री करणना फाइदा देशने खरेखर कितला थाया छे तैना खेल दिल मुल्यांकन माटे करी मागणी गुजरात ना 4 करोड 30 लाक मतदारों नो रूबरो संपर्क छा दिवसमा करवा माटे ना मह संपर्क भियाननों मंगला चरण करावे छे पक्षप्रमु कमिच्षा प्रधान मंत्री नो पत्र सितेर लाग प्रात्मिक सभ्यो प्रत्येक परिवार सुधी पहुँचाडशे धारसबानी आगामी चुटणी नो जोग घडवा माटे ना कारणों नी राजकी अशोध चरम सिमाई विकास ने अनुब्भूती मतदान माटे निनायक बनशे के जाती वादी गणतरी तेनो ग्यास काडवानी कवायत आगाही कार करी रहा छे बनास काठा जिवा कॉंग्रेसी गड़ना कांगरा खिरवा माटे भाजपनी चावनिये वेला सर शरु करी मेनत सरहदी जिल्लानो मिजाज परिवर्तन अने पुंद्रावर्तन पईकी शू पसं करशे तेनो सस्पेंस गुटाई शे हाल नव पईकी छ बैठक कॉंग्रेस पासे छे छेली वा चुटणी ना परेंदनो प्रथक करण करता आंकडा नो खेल लो भासे छे कॉंग्रेस करता मार नव टका वधू मत मेलवी भरे मजबूत विजय अंसल करेलो मामूली ताथी गुमावे रैठक जित्वा माटे मेहनत करशे बनने पक्ष मतदार सहारू बूती अंके करवा माटे करेला कामना राजकी विश्यना वाईदनो वाता वरन गुटा तू जाईचे परन्तु अंता पन्ते मारी वात सामड़े देजु मेर अमने गमशे समाचार विगतवार चुईए विधान स्वा चुटनी माटे प्रचार नो समयो पूरो था राजकी अचार पडम शान्थी गयाज हवे व्यक्ति सवर चुबेश्चे राजे अरसट विधान बैठक माट वमी नवेंबर ना रोज मतदान थश तमक्षोय मतदाओने तरफ वाळवात लगा छे केंद्रें अंत्रिम्रूति यानिये आजिला दियुजे इजिने सम्भूधन करियू बधाने नमी नवेंबर ना राज दा दिक्षा छे अईकट विधा ठक माटे परिस उमेद्वार मैदान माँ छे जमा बसो जाउद थी वदू बरस ना तक अने तेथी वदू अभ्यास धरावता होवा थी हिमालनी आ चुट्रणी सवथी वद शिक्षित उमेद्वारो द्वालड़ाशे चलमा प्रचार सम्द थयो चालो हवे गुज्रा बरस नू फोसकोश चुट्रणी ना दियुस वार इभाज़ान कॉंग्रेश वज़े नमो गोठवावेशे चालो चुट्र पहल थी शरू करिये चुट्रणी ना रंगा सितीर लाग जी प्रात्मिक सभ्यों इसनी साथे केंद्री अ मंत्री उपान चुट्री मेंद्वा इवत सुधी 4 करोर 30 लाग जितला मत्दारों नो कराशे व्यक्तिकत संपर्क मुख्य मंत्री विजे रुपाणी ये राजकोडी करिश्ट्रमुक जीतु वागान ये भावन क्यांद्र स्लकार ने हाथ लेता अंजी नावने और बेवडा मार समान गणावया शोव टूब अधि रुपाणी ने वर्ष पून थे विमुद्वार्ण स्लकार नों खोटों निने गणावी 8 मी नवेम ने काड़ा दीवस तरी के मनावानी करीवात तो आ नाना मंत्री अरून जेटली ए मनमोहन सीन जवाब आपता के तरके विमुद्री करन ने अर्थ तंत्रने बदल अनुपने काम लूटी, कॉमन वेल्थ, ने कॉल्सा का उबन मा थे जेटली विशारी वर ब्लैक बे तरी के उजवशे तो भाजब तैने एंटी ब्लैक मनी डेना रूप मा उजवशे पॉलसी परालिसिज, कुछ ना करना, ऐसी हकूमत चलाना और प्रधान मंत्री जी ने एक स्ट्रक्चिरल रीफॉर्म्स एक के बाद एक करके बदलाव आने का प्रयास किया गुजनात इलेक्शन्स 2017 नी वाद करी तो आज दिवस खूद महत्वनू रयू छे आज अमीच चाजे के बीजेपी राष्ट रध्यक्ष चे एमने आजे गुजनात गौरव महा संपर्क यात्रा नी शरुवात करी छे अने फोकस हतू के वी रिते डोर टोर कैम्पेनिंग करी शका है अने वड़ा प्रधाने जे मैसेज आपीू छे ये वी रिते विकास ने तमें मत आपो एमनी आखिया केम्पेनिंग अमीच चाही करी छे पर अमीच चाज जेवी रिते अमदावात ती राजकोट सुदी आया एवी रिते ज कौंग्रेस ने मोटो ज़ाटको लागियो छे तमने बताई दिये के आजे राजकोटी, कश्मीरा, नाथवानी एवी बीजेपी मा जोडाई गई छे तो खुबज महत्पनों चेहरो अतों कौंग्रेस नो ज़ारे कश्मीरा निवात करिये ने एवी ज़ारे बीजेपी मा जोडाई जाये छे जी हाँ, हार्दिक पटेले कौंग्रेस ने डेडलाईन आपी आती, के तमे अनामत विशे शू कर सो, तमारी स्ट्रेजिस शू असे, ए विशे तमारी रणनीती सुचे, एनो तमे खुलासो करो तो आज ये जो बहुँ शक्यता चे, के आज रातरे बहुँ बधी गतीवी धी गटी सके चे, के हार्दिक पटेल कौंग्रेस नेताओ साते मड़ी पर शक्यता चे, एवी पर शक्यता चे, तो ए बधी कवरे जामें दूर दर्शन उपर तमने लगातार बतावतार आईशू पर आज ये जे सातमी तारिकी डेडलाइन पूरी थाई रही चे, एना विशे अजी सुधी हार्दिक पटेल कशू बोले आ ना थी, तो एवी शक्यता चे के रातरे आजे कई मोटी एलान के पई गोश्टा थाई शक्यता चे, एक कॉंग्रेस ना फेवर माजो जती होए अशोग गेलोत नी आगेवानी माँ शरू करशे जन संपर्क, एक सो ब्याशी विदान सबानी बैठक उपर, एक करोड घरोनों कराशे संपर्क, कॉंग्रेस प्रमुख भरत सी सोलंकी नी जहेरात जो के राजियना पूर्वा मुख्य मंत्री आनंदी बैन पटेले कहूं के कॉंग्रेस नी पासे कार्यकरोज न थी, आउपरांथ तेमने जनावियू के चुटणी माँ भाजपना पेज प्रमुखों निभावशे महत्वनी भूमी का हीमाचल माँ प्रचार पडगम थेया शांद, हीमाचल बाद हवे तमाम रास्ट्रिय कक्षाना नेताओ जंपलावशे गुजरात नी चुटणी हलचल माँ कॉंग्रेस ने भाजपना नेताओ मत्दारोने रिजववा लगावशे एडी चोटी नू जोर दरेक गुजराती पेली गहवत तो जानेच छे के रणमा जीते ते शूरवीर, किटलू रड़िया किवो मुकाबलो करियो ते वाद ठीक छे, बोल बाला तो जितनार नीज थाई, शूरवीर ते गणाए आवात माणवा पाचरण नू कारण मात्र एटलू छे के चिल्ला 22 स्वर्ष्थी सत्ता भाहर बैठेली कॉंग्रेस ने 2012 चूटनी जीतवाना कोड हता, पन रोडाई गया बाजपने मलेला कूल मत कॉंग्रेस करता फक्त नव टकाव बदू हता, छता विजय नी वर्माळा भाजपे धारण करेली आकडा बाजी नो आवो दाखलो प्रस्तूत छे गुजरात विधानसपानी चुटनी जेम जेम नजी कावी रही छे, तेम दरेक पक्ष जनता पासे समर्थन मेडवाना प्रयतनमा एडी चोटी नू जोर लगावी रहा छे ते पची मुद्धाउनू राजकरान होय के पची तोड जोडना समिकरान जनतानों मत सवना माटे सर्वो परी छे वर्ष बहेजार बार विधानसपा चुटनी माँ उग्रिन स्वेशी बाद सौथी वदू पुल एकको तेर पॉंट बत्रीस टका मत्दारोए मत्तान करी हातू जेमा थी सुर्थालीस पॉंट निव टका मत भाजपना पाले जहरे अड़त्रीस पॉंट निव टका मत कॉंग्रेस ने मलया हता जो आ मतों ना अंतर पर नजर करिये तो बन्ने पक्ष वच्चे मात्र नव टकानू ज अंतर रहुम हतू छेली चुटनियों मा दारा सभा अने लोक सभा ए बन्ने नी मत्तदानी टकावानी मा खासो फर्क छे बार्ची जन्ता पाल्टी अने कॉंग्रेस नी वच्चे विदान सभा मा नव दस तकानो फर्क छे अव या नव अने दस तकाने कही रीते जालवी सकाए अने जो बतना नी टकावारी बद से तो भारती जन्ता पाल्टी एनो लाब लई सके हम चे ए बुद्कारना नू भावा चे कूल 122 बेठकों पर योजाईली आ चुटणी मा भाजपने 16, कॉंग्रेस न साहिट, जीपीपी ने 2, जेडियू अने अन्याने 11 बेठक मली हती जे बेठक उपर कांटानी टकर थई हती, तेमा भाजपने 2 टका थी, पण ओछा अंतर थी, 16 बेठकों गुमावी पड़ी हती जरे कॉंग्रेस ने 5 टका करता पण ओछा मतना अंतर है, 46 बेठकों पर जीप मली हती कॉंग्रेस और भाजप के बीच में, जो 2022 परसंट का जो गैप है, उस गैप को डेफिनेटली हार्दीक पटल के कॉंग्रेस में जाने से कुछ फाइदा जरूर होगा, लेकिन इससे परसंटेज का जो डिफरेंस है, वो कम हो सकता है, लेकिन इससे भाजपा हार जाएगा, ये कहना मुझे लगता है, बेमानी होगी लोग तंत्राना आ पर्वमा दरेक मत किमती होचे, त्यारे आव अखतनी विदान सभानी चुटणी मा भाजपने हरावा माटे, कॉंग्रेस से चुटणी माटे लांबी चलांग लगावी पड़े तो नवाई नहीं इलेक्षिन डेस दुर दर्शन समाचार अमदावाद परक केवी रीते करशे त्यानी आगाहीमा सव पड़े आछे आछे 30 लाग थी पण वधूनी वस्ती धरावतो तेमज भारत पाकिस्ताननी बॉर्डर उपर स्थीत बनास काठा जिल्लो अहीं कूल 21,34,149 मत दाता छे जमाग 11,78,733 कुरूष 10,9,358 महिलाओ अने अधार थर्ड जेंग्डर सामेल छे दाता बेठक S.T. रिजव गडगाम बेठक S.C. रिजव छे जारे अन्य बेठको जनरल छे नव विदान सबा बेठको माँ थी 6 कॉंग्रेस अने 3 बेठको भाजपनी छे आम तो बनास काठा जिल्ला माँ वर्षो थी कॉंग्रेस नू प्रभूतवर हुँशे परन्तु वर्थमान स्थिती नी वाद करिये तो पूर जेवी परिश्थिती मां तमाम कॉंग्रेस ना धारा सब्य बेंगलूरू जता राया होवाना कारणे अहिना लोकों नी नाराजगी एक मुख्य मुद्धो बनी शके शे आ वकते बाजब कॉंग्रेस माटे जीत मिलवा माटे अगरी साबित थी सके एवा ध्राणों सरजाया जे कारण के बाजब जिल्ला पाटिदार समाज ठाकोर समाज अने दलिस समाज आ लोकों नुक्सान करी सके तेम छे तानेरा डिशा का करे जिवा सीटो उपर कॉंग्रेस नुक्सान थाय तेवा संकेतो पन जनाई रहा जे नुक्सान सहन करवानों पन वारो आगे छे तो डिशामा ए बड़ा आखा गुजरात नू अने साव थेश्यानू सवथी मोटा मोटू बड़ा का उत्पादननू स्थरल चे तो जो आपड़े एननो दंदा तरीके आने विक्सावे तो त्या रोजगारी पुरी पाड़ी श जेना थी पचात पणानू लेबल दूर थाए औने जिल्लामा नवी अउध्योगिक शर्वातो थाए जेना कारणे जिल्लाना युवानों ने सारी वी रोजगारी नी तको मले जिल्लामा दांती वाड़ा मुक्तेश्वर अने सीपू डेम होवा छता पाण पाणी मी समस्या जेमनी तेमत छे साथो साथ जिल्लामा मोटी कंपनियों अने फ्रेक्टेरियों खुबज ओची होवाना कारणे युवानों माटे रोजगारी नी पर समस्या छे महत्वनु शेके बनासकांठानू पालनपूर शहर हीराना व्यवसाई माटे प्रख्या थातू परन्तु व्यपारियों ना सूरत अने मुंबई मा स्थळांतर थवाना कारणे अहीं हीरानों व्यवसाई लगभग मुरुत प्राई थवा माड़ों छे इरा उद्योग इरा विकास बोड भनावों मावे त्यारे हवे जोवानू ए रहशे के कॉंग्रेस ना गढ़मा आवखते भाजब गाब्रू पाड़ी शक्षे के कैम आवखतनी चुटणी मा कौना सितारा चमक्षे तेना उपर सौनी नजब हैशे विरो रिपोर्ट दुर्दशन समाचार अमदावार मतदार आलमना दिलो दिमाग नो कबजोलेवा माटे चुटणी लड़ता तमाम पक्ष कोईने कोई रीते मुद्दाओ उछाली चर्चानी गर्मी पैदा करता होई छे हाल विकास अने जाती वादना मुद्दा होट लिबेट माचे समवाद दाता अरून शर्मा आए केंद्रिय मंत्री मंसुक बाई मांडविया ने आ मुद्दे फोड पाड़वा कहिऊ त्यारे मड़ेली प्रतिक्रिया प्रस्तूद छे गुजरात में इलेक्शन के अगर बात की जाये तो परवान पर है पूरे शबाब पर है और जिस तरह से बीजे पिया प्रचार पसार कर रही है ये देखना काफी दिल्चस्प है और इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ में मौजूद है मंसुक मंडाविया जी सर स्वागत है आपका दूर्द शन्यूस पर प्रधान मंति नीजे एक जो लेटर लिखा है जो मैसेज दिया लोगों को जो सब को पहुंचाया भी जा रहा है उसमें साफ तोर पर का है कि वंचवात को ने विकास की बात कीजिए कास्टिजम को ने व और राज्य में ज्याती जाती वर्ग समुदाय को विबाजित करते हुए बहुत राजनिती चली और देश में डेवलोप्मेंट नहीं ओ रहा था और गुजरात से नरहेंद्रभाई ने शरू किया डेवलोप्मेंट के आधार पर चुनाओं में वोट मागा जाता है क्या हम हमने बुजरात ने करके दिखाया और गुजरात में भी हम डालोप्मेंट के अधार पर ऊठों के रहें गुजरात के जनता ने डालोप्मेंट को एकसप्ट किया वेसे ही राष्ट्री रादनीती में भी आपने देखा होगा 2004 में विकास की रादनीती पर हमने वोट मागा और जनता ने हमको सपोर्ट किया आखरी सवाल करना जाएंगे हार्दिक पटेल अलपेश ठाको और जिगनेश वेवानी के अगर बात की जाए जिस तरह से अपने पावो पसार र्यागे बढ़ रहे हैं क्या लगता है किस तरह से इस पूरे समीकरण का बनते हुँ देख रहे ह और किस तरह से आप देख रहे हैं सब चीजों को कॉंग्रेस के पास जनता के बीच में जाने का कोई मुद्दा नहीं रहा थी और वो जाबी नहीं पाती थी और उसके पास कारकरता भी नहीं बचा था वेशी स्थीती में वीवीद समाज का त्रोष्टी करन करके उन्होंने राजनेती करने की कोशिश की यह उसका परिणाम है और यह वज़से उसके माध्यम से वो भारती जनता पार्टी के खिलाफ लड़ाए लड़ रहे हैं लेकिन जनता सब कुछ जानती है गुजरात की जनता समझदा जनता है और सब देखती भी है कैमरा परशन स्पृती के साथ अरुण शर्मा दूर दर्शन न्यूस प्राज कोट दरेक राजकी अपक्षन तेना उमेद्वार नी वाज सांभरतो मतदार खरेखरतो पोतानों पण एक अभी प्राई राखतो होशे अने चोकस दिशामा विचारतो पण होई शे मतदार नी विवेक मुद्धी नी जलक प्रस्तूत छे यहां की नहीं हूं अमदा बात की तो मुझे आइडिया है कि रूलर में अभी भी लोगों को मलों प्रब्लेम फैस करनी पड रही है जैसे पानी का मैं इस धंदुका से बिलोंग करती हूं मेरे घर पे विक में एक बार पानी आता है कभी कभी 15 दिन में एक बार पानी आता है तो सारी पोलीसी गवर्मेंट ने अच्छी बनाई है बट उसका इंक्लिमेटेशन के लिए उन लोगों को कोई कमेटी बनानी चाहिए जरूरी ना थे के अब खाली डिजिटल वेमा अब बदा डिजिटल अज विकास था हुझे पन जे माइना गवर्मेंट अपना वेचे इब बदा लोकों सोधी जो पोचे तो जे साचो विकास था ने जो साचा वेमा विकास था से मुझे लगता है वोट हमेशा विकास और एजुकेशन डवलपमेंट उसी के आदार पर होना चाहिए जाती वाद का समय गया अब तो लोग धरम की भी बात नहीं करते जाती धरम से उपर उठके राष्ट और पूरे विश्व को एक समझने वाला समय आ चुका है क्योंकि प उसके हिसाब से विकास तो यहां और होगा कास फेक्टर एक मुद्दा मनाया गया है एक्चुली कुछ ऐसा है नहीं समझो कुई भी जाती हो पकड़ो आप तो यह तो सिमीत तो है नहीं हो हम जाएंगे तो सिर्फ विकास के पर जाएंगे तो इसमें सब का भला होगा जो भी चीज़े अपन को रोकती है, जैसे अवेरनेस करने की ज़रुवत होती है, कहीं लोग पढ़ाते नहीं है, सुविदा होती है, सरकार हर जगा पे पहुंच चुकी है, लेकिन लोगों को अंदाजा नहीं है. स्टुडेंट्स के लिए कुछ अच्छा सा काम करें, स्टुडेंट्स के लिए नई ओपर्चिनेटीज आए, जो वेकंसी ज्यादा मिलें. स्टुडेंट्स प्रचार सामगरी पर प्रिंटिंग नी कामगिरी नो आरंब करियो हतो अम्दावादने हिद्राबाद जिवा नगरू मा पन चूटनी प्रचार सामगरी ना प्रिंटिंग नी कामगिरी मोटा प्रमाल मा चालती होई छे चुटणी नू प्रचार मटीरियल तैयार करवानो वैपार टूंका गाळामा मोटू टनोवर आपनार होवाच छता कैश पेमेंट उपर अज धन्दो करवाने रीत रसम वधू पसंद कराई छे दमन प्रशासन द्वारा न्यू दमन न्यू इंडिया ना भाग रूपे दमन शहर ना नवीनी करण नी कामगिरी चाली रही छे देवका रोड उपर पण ते अंतर्गत नवो बनवानों होवा थी वहीवटी तंत्राये कितलीक होटेल द्वारा थायेला गेरकाई दे बहंध काम तोड़ी पड़ाया हता देवका पर कूल पंदर जिटली होटेल सने बै खानगी बंगला खाते थी दबान तोड़ी पड़ाया हता देवका रोड उपर आवेली होटेलों द्वारा सरकारी जमेन उपर थायेला गेरकाई ते भधकाम दूर थाता नवीनी करण नो मार्ग मोकडो थायो छे नायब कलेक्टेर चार मी पारेक ना नित्रुत्व मा आ कामगीरी शांती पुर्वक संपन थे हती काईदो जहरे काईदा नू काम करे त्यारे गुनेगार मा कि वो फफ़डाट पैदा थाई चे ते दमण मा नजरो नजर सवे जोयो हतू अमदावाद मनेजमेंट एसोसियेशन जापान सेंटर आजे अमदावाद मा जापान ना प्रोफेसर डॉक्टर टोमियो मिजोकामी ये हिंदी भाशा मा वार्तालाप करे हतो वार्तालाप कारेक्रम मा जापान सेंटर ना विद्यार्थी औने शहरी जनोए मोटी संख्या मा भागली दो हतो डॉक्टर मिजोकामी ए जापान भारत संबंधो औने पोतानी भारत यात्रा विशे रस्प्रद माहीती रजुकरता श्रोता ओए तैमने रस्पूर्वक सामड़े हता अम्दावाद खाते ना आ जापान सेंटर मा जापानी भाषा अने संस्कृती नी तालीम अपवामा आवे शे जापान ना प्रोफेसर अहीं भारत मा गुजरात मा आवे अने शुद्ध हिंदी मा वार्ता लाप करे तो तमने शु अनुभव थाए के गया जनम्मा ये जरूर भारती हर्षे आवाज एक सुन्दर मजाना जैपनीज प्रोफेसर अने हिंदी ना खुब मोटा विद्वान एवा प्रोफेसर तोमियो मिजोकामी आपनी वच्चे छे मने गनी खुशी ठाय आचे मैं नो सार के बाद आमेदबाद आ सका वैसे ये मेरा चोटा दोरा है गुजरात तो भारत वर्ष का बहुत महत्रपून अंश है और कास्तोर से अधोगी कुद्रिश से बहुत ही आहम भूम का निभाने औरा अगरनी प्रदेश है जैसे यहां कोई बिजली की कोई कमी नहीं यह सब मोधी जी की कृपा से यह हो रहा है इसलिए गुजरात को जापांगी रूख बहुत धिहां से देखना चाहते मैं भी देखना चाहूंगा अने हावे जो ही है सोचल मेडिया मां ट्राइन थाहेला कितलाक समातारों नो अमारों खास रिपोर्ट केंद्रे सरकार्ना विमुद्री करणना नेड़ाईने एक वर्ष पून थाई छे त्यारे डिजिटल लेवड देवड मां सोथी मोटो उछाळों आवे होवानू पीमो एंडिया ही ट्वीट करी ने एक ग्राफिक प्लेट शेर करी छे जह मां जणावायों छे कि ऑगस्ट बहे जार सोड मां डेबिट कार्थी थाहला ट्रांजेक्शन अटाराजार त्रांसो सित्यर करोर रुप्या हातु जे वधी ने 35,430 करोर रुप्या थायों छे इल्ले के डिजिटल ट्रांसेक्शन मां 48 टकानो धर्खम वधारो थायों छे आ साथेज पीमो द्वारा ट्वीट करी एपन जानकारी शेर कराई छे क्या पहला डिजिटल ट्रांसेक्शन मांटे 15,000,000 जेटला पी ओएस मशीन हाता परन्तु विमुद्री करण बा देखले के छिला एक वर्षमा तेर लाग जेटला पी ओएस मशीन नो उमेरो थायों छे गुजरात विधान सपाने चुट्री ना हवे गणत्री ना दिव सोज बाकी रहा छे त्यारे चुट्री पंच द्वारा मतदार ने मार्क दर्शन पोचाडवा सोशल मेडिया नो उप्योग शरूत हयो छे आवकदे सव प्रतम वकत विवीपेट द्वारा मतदान योजावानू छे त्यारे खास प्रकारना मतदार जागरूती अभ्यान चलावाई रहा छे चुट्री पंच द्वारा केवामा आवे छे मतदान जरूर करो आवकदे शाड़ा ना बाड़ाको द्वारा रेली नू पन आयोजन करवामा आवी रही छे इट रूज नहीं चुट्री पंच द्वारा विवीट कंपनियों मा काम करता कामदारों ने विवी पेट अंगे जरूरी मार्क दर्शन आपी मतदान जागरूती अभ्यान चलावाई रहीं छे दक्षिन भारत ना सुपरस्टार अभिनेता कमल हासन नो आजे जन्मदी वस छे दक्षिन भारत नी फिल्मों उपरांत एमनी पुषपक एक दूजे के लिए हिंदुस्तानी हे राम चाचे 420 दशावतात अने विश्वेरूपम सहीतनी हिंदी फिल्मों पर खुबज प्रसीद देछे कमल हासन अभिनाई उपरांत स्क्रिप्ट राइटर गीतकार पाश्वगायक अने कोरियोग्राफर पन्छे तेव पोतानी फिल्मों माहम में शाख पिंक नौतर प्रयोगों करता रहा चे आजे कमल ना 63 मा जन्वादी उसे सोशल मेडिया पर तेम ना चाहकोई ट्वीट्स करी तेमने शुबिच्छा उपाठवता ट्वीटर उपर हैश्टैग हापी बर्थडे कमल हासन खुबज ट्रेंद थयो हतो सोशल मेडिया डेस्ट थी अनके 44 नो रिपोर्ट दुर्दशन समाचार अमदाबाद अन्य हवे जोईए हवामान समाचार जान्य हमाचार दर्शक में तरौा साथ है जी नियूस फोकस हैं पुरूथाई चे नमस्कार